Uniform Civil Code यानि की समान नागरिक सहीता जिसकी चर्चा सोशल मीडिया पर खूब होने लगी है और इसकी वज़़ है हमारे नरेंद्र मोधी जी जिनोंने अपने एक भाषन में इसका पहुत जिक्र किया उस बात को आगे न बढ़ाते हुए हम ये समझे कि Uniform Civil Code होता क्या है आईए जानते हैं Uniform Civil Code तीन शब्दों से मिलकर बना हुआ है पहला Uniform, Civil और Code Code का मतलब होता है ठेट सारे कानूनों का एक सम्मू हो जैसे अपराथ से जुड़े सारे कानूनों को एंडियल पिलल कोड में रखा जाता है यान कि भरतियर डंदर सहीता में इखटा किया गया है जिसे हम IPC भी कहते है Uniform का मतलब है एक समान एक तरफ से जैसे स्कूल में अलग-अलग बच्चे एक ही रंग डिजाइन के ड्रेस पैन के आते हैं उनमें एक रूपता होती है कौन बच्चा कौन सी भाषा बोलता है किस जाती का है, किस धर्म का है, किस रंग का है इसका कोई फरक नहीं पड़ता और सबसे जरूरी चीज है सिविल अगर आपने कभी भी अदालती प्रक्रिया या पिर कानूनी मसलों पर गौर पिकिया होगा तो देखा होगा कि इनमें दो शब्दों का खुब जिक्र होता है सिविल और क्रिमिनल क्रिमिनल अपरादिक मामले होते हैं जैसे हच्च्चा, बलातकार, चोट, पहुचाना, जैसे मामले माना जाता है कि अपराद किसी व्यक्ति के खिलाप नहीं, बलके समाज के खिलाप है जबकि सिविल मामले ऐसे होते हैं, जो दो पार्टियों के बीच के अधिकारों को लेकर होते हैं जैसे पारिवारिक मामले, मालिकाना हक के मामले, प्रोपर्टी बटवारा, कॉंट्रेक्ट, लापरवाही जैसे मामले, ये सब सिविल मामले होते हैं तो इस तरह से युनिफर्म सिविल कोड का मतलब हुआ पूरे देश में रहने वाले सभी लोगों के लिए एक समान कानून फिर वो चाहे किसी भी दर्म, जाती, समुधाय के हो, कोई भी भाशा बोलते हो, किसी भी शेत्र में रहते हो, सब के लिए एक तरह का कानून अब ये भी जान लो कि इसकी अवशक्ता क्यों पड़ी तो बात ये है कि भारतिय समीधान के मुताबिक भारत एक धर्म निर्पेक्ष देश है जिसमें सभी धर्मों और सम्परदायों को मानने वाले लोग रहते हैं और सबको अपने अपने धर्म से समंदीत कानून बनाने का अधिकार है फिलाल भारत में दो प्रकार की परसनल लो है पहला है हिंदू मेरे जेक्ट गुनिस्सो चपन जो कि हिंदू, सिख, जैन और अन्य सम्परदायों पर लागू होता है और दूसरा मुस्लिम धर्म को मानने वालों के लिए लागू होने वाला मुस्लिम परसनल लो ऐसे में सिर्फ मुस्लिम को छोड़कर बाकी सबी धर्मों और सम्परदायों के लिए हिंदू मेरे जेक्ट गुनिस्सो चपन लागू है तो मुस्लिम धर्म के लिए भी समान कानून लगू होने की बात कही जा रही है आपका इस मुद्दे पर क्या कहना है कमेंट सेक्चन में लिखकर जरूर बताएं